हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 05 का जून 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं और आज 8 जून है, आज आपका MHI 05 का एग्जाम भी होने वाला है। तो चलिए हम फटाफट इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। अगर हम अपने बुक MHI 05 के बारे में बात करें तो इस बुक के अंदर में पढ़ना होता है हिस्ट्री ऑफ इंडियन इकोनॉमी के बारे में कि भारत की अर्थव्यवस्था किस प्रकार की रही, उसका इतिहास किस प्रकार का रहा और किस तरह से समय के साथ में परिवर्तित होते रही, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। अगर हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें 3 घंटे का टाइम मिलता है। टोटल 100 नंबर का पेपर होता है, 5 क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने होते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होते हैं तो हमें हमेशा वर्ड लिमिट को फॉलो करना है। आंसर लिखते समय 500 वर्ड लिमिट के अंदर में ही हमारा आंसर कंप्लीट होना चाहिए। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, अगर हमारा जो पहला क्वेश्चन उसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे कहता है कि औपनिवेशिक इतिहास लेखन से संबंधित प्रमुख विचारधाराओं की आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। देखो, जब हम औपनिवेशिक काल पीरियड के अंदर में जो भी घटनाएं घटी उसको हम किस तरह से स्टडी करते हैं, तो जो भी इतिहास लिखा गया, जो भी उस समय इतिहासकार थे उन्होंने किस तरीके से लिखा, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पे इतिहासकारों की बात नहीं करते, हम वहाँ पे अलग-अलग विचारधाराओं की बात करते हैं। इतिहासकार अलग हो गया, विचारधारा अलग हो गया। तो यहाँ पे क्या कौन-कौन सी विचारधारा आती है, तो सबसे पहले तो औपनिवेशिक काल का इतिहास लेखन के अंदर में औपनिवेशिक विचारधारा जाती है, जो खुद अंग्रेजों ने लिखी कि ये चीज़ें ऐसी नहीं ऐसी थी, उस तरह से दिखाने की कोशिश करी, जिसके अंदर में वो अपना सब कुछ अच्छा अच्छा ही दिखाते हैं। वहीं पर राष्ट्रवादी विचारधारा आती है, जो एक राष्ट्र के पर्सपेक्टिव से दिखाती है कि किस तरह से क्या चीज़ें घटनाएं घट रही थी, कौन सा कॉन्सिक्वेंस किस तरह से इंपैक्ट डाल रहा था, उसके बारे में वो बताने की कोशिश करते हैं। मार्क्सवादी आते हैं, उदारवादी आते हैं, नव उदारवादी आते हैं। तो अलग अलग 3-4 जो विचारक हैं वो आते हैं और उसको डिफाइन करते हैं कि किस तरह की घटनाएं घट रही थी औपनिवेशिक काल के अंदर में, उसको आपको अलग-अलग करके यहाँ पे बताना होता है। कई बार क्वेश्चन ये भी बनता है कि राष्ट्रवादी जो औपनिवेशिक टाइम पीरियड के अंदर में इतिहास लेखन के अंदर में राष्ट्रवादी जो विचारक थे या राष्ट्रवादी जो विचारधारा था उसका बताइए। अलग-अलग सिंगल क्वेश्चन भी बनकर आता है और कई बार एक ही क्वेश्चन के अंदर में, जैसे पूरा एक ही क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन के अंदर में टोटल 4 विचारधारा हमारा आ जाता है, जिसके अंदर में हमने बात कर लिया औपनिवेशिक विचारधारा, राष्ट्रवादी विचारधारा, मार्क्सवादी विचारधारा, उदारवादी विचारधारा, नव उदारवादी विचारधारा, इस तरह करके टोटल 4-5 विचारधारा हम इसको डिफाइन करते हैं और बताते हैं कि इसके अंदर में क्या रहा। जहां पर हम बोलते हैं कि औपनिवेशिक विचारधारा जो था, जो औपनिवेशिक विचारधारा के जो व्यक्ति थे या जो उसके अंदर में बातें कही गई, जिसके अंदर में ईस्ट इंडिया कंपनी को और औपनिवेशिक काल को पूरा अच्छा दिखाया गया, जिसमें वो अपने सारी अच्छी बातें, अपनी पॉजिटिव चीज़ें को ही दिखाने की कोशिश करती हैं, एक अपनी अच्छी क्लीन इमेज की बात करते हैं। वहीं पर राष्ट्रवादी जो विचारधारा था उसके अंदर में दिखाया गया कि वो किस तरह से कार्य कर रहे हैं, उसका कार्य का इंपैक्ट किस तरह से लोगों के ऊपर में पड़ रहा है, ठीक है, एक देश का जो अधिकार है वो किस तरह से हनन हो रहे हैं, राष्ट्रवाद होता क्या है, ठीक है, राष्ट्रवाद के इंपॉर्टेंस क्या है, वो सारी चीज़ें वहाँ पर दिखाने की कोशिश की जाती है। तो इस तरीके से आप पूरे क्वेश्चन को डिफाइन कर सकते हो, चारों जो आइडियोलॉजीज हैं उसको आप डिफाइन कर सकते हो, उसके बेसिस पे आपको अच्छे नंबर बन जाते हैं और मिल जाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, जहां पे हम बात करते हैं राजस्थान और उत्तर पश्चिम के जो नवपाषाण ताम्रपाषाण जो संस्कृतियां थी उसके बारे में, उसकी क्या विशेषता रही है उसके बारे में, और साथ साथ में जो राख टीला था और दक्खन के पठारों का जो राख टीला था उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। देखो, अभी मैंने आपको एक वीडियो बनाया था 2-3 दिन पहले, जिसके अंदर मैंने बताया था MHI 05 की हम स्टडी कैसे कर सकते हैं।
किस तरह से MHI 05 की स्टडी करें जिससे हमारे अच्छे नंबर बने, उसके अंदर मैंने ये टॉपिक, दोनों टॉपिक मैंने वर्क करवाए थे, ठीक है। दोनों टॉपिक को मैंने बोला था इंपॉर्टेंट है, ये दोनों टॉपिक आ सकते हैं। और देखो दो जून 2022 के क्वेश्चन पेपर के अंदर में आया हुआ भी है ये टॉपिक। देखो सबसे पहले हम बात करें नवपाषाण और ताम्रपाषाण संस्कृतियों के बारे में, तो नवपाषाण जो संस्कृति है वो एक ऐसा टाइम पीरियड था जहाँ पे लोग विकसित हो रहे थे, लोग धीरे धीरे ग्रो कर रहे थे और आगे बढ़ रहे थे, उस टाइम पीरियड के अंदर में ये देखा जाता है, ठीक है। तो इसके कारण से इसको जाना जाता है। ताम्रपाषाण संस्कृति क्या थी, एक नई तकनीक का उपयोग करना, ठीक है। लोग जो थे धातु की ओर अग्रसर हो रहे थे, धातु का उपयोग करना जान सीख रहे थे, ठीक है। धातु के उपयोग से किस तरह उत्पादन को बढ़ा सकते थे, किस तरह से अपने कार्य को रोजमर्रा की जो जिंदगी थी उसको कैसे सुचारू रूप से चला सकते थे, उसके बारे में वो सीख रहे थे। और धीरे धीरे जो उनके जीवन व्यापन के तरीके थे उसमें परिवर्तन आ रहा था, ठीक है। राजस्थान की अगर हम बात करते हैं, उत्तर पश्चिम की बात करते हैं, तो ताम्रपाषाण जो संस्कृति थी उसका इंपैक्ट हमें उधर देखने के लिए मिलता है। नए नए औजार देखने के लिए मिलते हैं। औजार जो थे, जो फावड़ा, कुल्हाड़ी, जो हंसिया, उस तरह के औजारों का भी साक्ष्य मिलता है, जिसके थ्रू खेती करना, बाकी चीज़ें करना, उनके जीवन व्यापन के ऊपर में क्या इंपैक्ट पड़ रहा था, वो चीज़ें हमें समझ में आ जाती हैं। साथ साथ में अगर आप राख टीला की बात करो तो मान के चलो एक गाँव है जहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं। अब अचानक से क्या हुआ, धीरे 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 करके पूरा गाँव पलायन कर गया, पूरा गाँव खाली पड़ा हुआ है। तो एक तरह से शमशान जैसा लगेगा, राख का टीला जैसा लगेगा, तो ठीक है। तो उस तरह की जो व्यवस्था थी ना, जब जहाँ पे लोगों ने पलायन किया, विस्थापित हुए, तो उस व्यवस्था को जो दक्खन के पठार के साइड में मिला, ठीक है, घाटियों में मिला, दक्खन के घाटियों में मिला, उस पूरी जगह को हम राख के टीले के तौर पे जानते हैं। या फिर शवादाह, जहाँ पे शवों को दफनाया गया, या फिर जहाँ पे पूरा मृतकों का टीला था, उसके बेसिस पे हम कहते हैं राख का टीला। तो वहाँ पे किस तरह की व्यवस्था मिली, क्या चीज़ें थी, क्या प्रमाण मिले, राख का टीला उसको क्यों कहा जाता है, किस तरह की संस्कृतियाँ रही, ये सारे कुछ यहाँ पे टॉपिक्स आते हैं और उसको कवर कर सकते हो। और राख का टीला वाला जो टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो उसको भी जरूर पढ़िएगा, ध्यान से थोड़ा उसको करने की कोशिश कीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं दक्षिण भारत के नगरिक नगरीकरण के विकास में नाडु नगरम तथा नखर की भूमिका क्या है, बताइए, ठीक है। तो इसके बारे में जब आप बात करते हो तो यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, नाडु क्या होता है, एक तो दक्षिण भारत का एक गांव जिसको हम नाडु के तौर पे जानते हैं, ठीक है, दक्षिण भारत का एक गांव जिसको हम नाडु बोलते हैं, ठीक है। नगरम क्या होता है, जो उस व्यवस्था, जो पूरी मतलब एक व्यवस्था है ना, जो किस तरह से चल रहा है, टैक्स सिस्टम क्या है, व्यापार सिस्टम क्या है, मतलब व्यापार का केंद्रीकरण। जैसे दिल्ली के अंदर में जो सीपी है, कर्नाट प्लेस है, या फिर सरोजनी मार्केट है, ठीक है, एक क्या है सरोजनी नगर, क्या है सरोजनी मार्केट, सरोजनी नगर क्या है, मतलब व्यापार का केंद्र के तौर पर माना जाता है। गुजरात के अंदर में अहमदाबाद जाते हैं, सूरत जाते हैं, तो क्या है, व्यापार का केंद्र है। तो उसी तरह से नगरम जहाँ पे व्यापार का केंद्र होता था, यहाँ पे नखरम या ऊर भी कहा जाता था। किस तरह से जो व्यवस्था चल रही है, किस तरह का जो नगर क्षेत्र है, उसको हम नखरम या ऊर के तौर पे भी जानते हैं। ये दक्षिण भारत के अंदर में नगरीकरण का जो किस तरह से विकास हो रहा था, उस व्यवस्था को हम बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर में हम डिस्कस करते हैं कि प्रारंभिक मध्यकाल में उत्तर भारत में ग्रामीण समाज के स्तरीकरण तथा राज्य को कैसे प्रभावित किया उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। अब देखो, उत्तर भारत के अंदर में जब ग्रामीण समाज के बारे में बात करते हैं कि उनके स्तरीकरण ने किस प्रकार से इंपैक्ट डाला, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले आता है क्या कि किस तरह से लोग उससे, जैसे उस समय के टाइम पर, ये जो पूरा टाइम पीरियड है पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास ईसा से लेकर तेरह सौ ईस्वी की भी बात हम कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, जिसके अंदर हम बात करते हैं कि किस तरह से जो व्यवस्था था, शासन व्यवस्था किस प्रकार का था, कर व्यवस्था किस प्रकार का था, कौन कौन से राजवंश थे, किस तरह से कर लगाया जा रहा था, ठीक है, और किस तरह से भूमि का हस्तांतरण होता था, अनुदान व्यवस्था किस तरह से चल रही थी, इन सारी व्यवस्था को हम यहाँ पे काउंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर देखोगे तो उस टाइम पीरियड में भू अनुदान व्यवस्था, ठीक है, जमीन का अनुदान, जो, जो जमीन का अनुदान या भू अनुदान व्यवस्था बहुत ज़्यादा अपने चरम पर था। बृहदेय जैसी व्यवस्था चली चल रही थी, ठीक है, जिसमें ब्राह्मणों को जमीन दान दिया जाता था। प्रतिहार और पाल वंश के बारे में भी जानकारी लोगे आप तो किस तरह से जो भू अनुदान दिया जाता था उसको किस तरह से ट्रांसफर किया जाता था, उस पर कर कौन देगा। कई जगह पे तो हमें ये देखने के लिए मिलता है जो अनुदान जैसी जो जमीनें होती थी उस पर टैक्स नहीं लगाया जाता था। बृहदान के अंदर में जो बृहदान ब्राह्मणों को जो दान दिया दिया गया जमीन है उसके अंदर में कोई टैक्स नहीं लगता था, उनको टैक्स फ्री जमीन मिलती थी। पर वहीं पर जो भू अनुदान जैसी जो व्यवस्था थी जहाँ पर पर्टिकुलर किसी पर्सन को हम जमीन दान दे रहे तो उस पर टैक्स लगता था। तो टैक्स किस व्यक्ति को पे करना होगा, जिसकी जमीन है वो पे करेगा या जिसको अनुदान में मिला है वो पे करेगा। तो किस तरह से भूमि का हस्तांतरण होता था इसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। कर कैसे लगाया जाता था उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। साथ साथ में जो प्राप्त करता, जो जिसने जमीन जिसको मिली वो किस तरह से राजस्व को मतलब चुकाएगा, किस तरह से कर देगा, वो भी हम देखने के लिए मिलता है। राजस्व वसूली प्रणाली क्या था, किस तरह से उसको वसूल किया जाता था, ठीक है। और ये पूरा व्यवस्था के अंदर में किस तरह से लोगों का रोल क्या रहा, किस तरह से लोगों का यहाँ पे अनुदान या फिर राज अन्नदाता या दाता दाता जो भी था इसके अंदर में किस तरह का रोल रहा, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। समझ में आता है मतलब क्या है, एक पूरा ग्रामीण समाज किस तरह से स्तरीकरण बटा हुआ था, उनका वर्क प्रोसेस क्या था, किस तरह से वो वर्क करते थे, भू अनुदान जैसी व्यवस्था का क्या उसमें रोल था, किस तरह से कर देना होता था, ये सारा कुछ यहाँ पे आपको बताना होता है और अच्छे नंबर इस पे मिलते हैं। अच्छे से अगर आप एक्सप्लेन करते हो तो आपको बहुत अच्छे नंबर यहाँ पे मिल जाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो हमारा क्वेश्चन नंबर आता है सिक्स्थ, सिक्स के अगर आगे हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम बात करते हैं कि अठारहवीं शताब्दी में विश्वव्यापी पतन का, का पतन शताब्दी क्यों कहा जाता है। पतन कह लो या फिर ना मान लो एक ऐसा विकास जो विकासहीन शताब्दी या अवउन्नति शताब्दी के तौर पे भी इसको जाना जाता है अठारहवीं शताब्दी को। इसका रीजन क्या था कि इस टाइम पीरियड के अंदर में मुगल जो साम्राज्य था उसका अंत हो चुका था, मुगल साम्राज्य का एकदम पतन के कगार पे आ चुका था, पतन हो चुका था और धीरे धीरे जो था वो अंग्रेजी शासन अपनी व्यवस्था स्थापित करती जा रही थी, ठीक है। अब अंग्रेजी व्यवस्था मतलब एक तरह से अपना पैर जमा चुकी थी, धीरे धीरे वो अपनी नई व्यवस्था स्थापित कर रही थी। अब देखो मुगल काल के अंदर में जो राज्य कभी विकसित नहीं हो सकते थे या कभी वो आगे बढ़ नहीं सकते, तो वो उनको विकसित होने का टाइम मिला, उनको मौका मिला और वो विकसित भी हुए। पर जब यहाँ पर अठारहवीं शताब्दी की हम बात करते हैं तो अठारहवीं शताब्दी के अंदर में क्या हुआ कि अंग्रेजी काल का स्टार्ट हो जाता है, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी की शुरुआत हो जाती है।
और इस काल के बाद से जो कई सारे राज्यों के अधिकार थे उनको छीन लिया गया, उसके ऊपर नई तरह की कर व्यवस्था लागू की गई, ठीक है, किस तरह से उसको चलाया जा रहा था, पतन के बाद में जो उसके परिणाम जो इंपैक्ट थे वो लोगों के ऊपर में क्या पड़ रहे थे, ठीक है, ये सारा कुछ यहाँ पे आता है। क्षेत्रीय प्रशासन व्यवस्था क्या था, बंगाल, अवध जैसे जो हैदराबाद के जो राज्य थे उनका उदय किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से वो स्ट्रॉन्ग राज्य के तौर पर जो देसी देसी रियासतों के तौर पर जाने गए, इसके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं। साथ साथ के अंदर में जो ये पूरा टाइम पीरियड था, किस तरह से पूरा शासन प्रणाली जो मतलब नई शासन प्रणाली का उदय किस प्रकार से हुआ, लोगों के ऊपर में इसका इंपैक्ट क्या पड़ा, ठीक है, और इसके जो रूल रेगुलेशन थे उसका देसी रियासतों और लोगों के ऊपर में इंपैक्ट क्या पड़ा। जैसे मान लो उत्तराधिकारी का रूल उन्होंने बनाया कि उत्तराधिकारी नहीं ले सकते, ठीक है, कर व्यवस्था के अंदर में किस तरह से कर दिया जाएगा, आपको समझौता का जो एक व्यवस्था लाएगा वो किस तरह से था, फूट डालो शासन करे की जो नीति थी जिसमें लोगों को डिवाइड किया गया वो किस तरह से इंपैक्ट डाल रहा था, वो सारा कुछ हमें इस शताब्दी के बाद से देखने के लिए मिल जाता है, जिसके कारण इसको विश्वव्यापी पतन की शताब्दी के तौर पे भी जाना जाता है, ठीक है, अब उन्नति के शताब्दी के तौर पे भी जाना जाता है, जहां पर उन्नति नहीं हुआ, विकास नहीं हुआ, ये भी माना जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में हम बोलते हैं कि औपनिवेशिक राज्य में भू राजस्व बंदोबस्त की संक्षिप्त विवरण दीजिए विवरण दीजिए। जो औपनिवेशिक राज्य था उसके अंदर में भू बंदो भू जो राजस्व लिया जाता था, टैक्स लिया जाता था, वो किस प्रकार का था, इसके बारे में हम बात करते हैं। इसके अंदर में सबसे पहले तो देखोगे ना कि जो भू राजस्व लागू करना था अंग्रेजों का औपनिवेशिक काल के अंदर में, उनका सबसे पहला मोटिव ये था कि जमीन पर कब्जा हमें कैसे मिले। सबसे पहले वो अपने ज़मीन पर अधिकार करना चाहते थे, तो जैसे ही उनका अधिकार हुआ उस पर टैक्स लगाना शुरू किया, टैक्स को बढ़ाया, ठीक है, टैक्स की मार थी वो आम लोगों पे ज़्यादा पड़ने लगी, किस तरह से वो कर्ज के तले दबते चले गए, सारा कॉन्सिक्वेंस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। फिर जो भू नीतियाँ थी वो जोर ज़बरदस्ती से लागू किया गया, ठीक है, किस तरीके से फसल के ऊपर में टैक्स लगाया जाएगा, ठीक है, और उसके शासन का जो पूरा इंपैक्ट था, जो मतलब जो भी कर लगाया जा रहा है, टैक्स लगाया जा रहा है, किस तरह का इंपैक्ट लोगों पर पड़ेगा, वो सारे कुछ यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। साथ साथ में आप देखोगे ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए जो भारतीय क्षेत्रों के अंदर में राजस्व का इस्तेमाल किस तरह था खरीद फरोख्त के लिए, ठीक है, जैसे नमक, अफीम उत्पादन को बेचकर किस तरह से वो लाभ कमा सकते थे, ठीक है, खेती करने के लिए, नील की खेती करने के लिए, अफीम की खेती करने के लिए भू राजस्व व्यवस्था के थ्रू किस तरह से जोर डाला गया। आपने अगर ट्वेल्थ के अंदर में एक बुक थी आपकी इंग्लिश की, जिसके अंदर में एक चैप्टर था इंडिगो, जहां पर भारत के जो प्रथम जो आंदोलन जिसको हम कहते हैं चंपारण आंदोलन, जहां पे गांधी जी का आंदोलन हुआ, पहला आंदोलन, उसके अंदर में नील की खेती कैसे की जाती थी, किस तरह से जोर दिया जाता था, नील की खेती करने के लिए किस तरह से किसानों को मजबूर किया जाता था, ठीक है, किस तरह से टैक्स व्यवस्था लागू की जाती थी, वो आपको समझ में आएगा। अगर आपने वो ट्वेल्थ वाले चैप्टर पढ़ा होगा, याद होगा आपको, इंडिगो चैप्टर का नाम था, तब आपको समझ में आएगा। तो इस तरह का पूरा विवरण यहाँ पे देना है कि अंग्रेजी राज्य के अंदर में, जो औपनिवेशिक राज्य के अंदर में भू बंदोबस्त, जो भू के ऊपर में, जमीन के ऊपर में जो लगने वाला टैक्स था, राजस्व था, वो किस प्रकार का था और किस कारण से लगाया जाता था, ये सारा कुछ यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है। पहले तो ये एक नॉर्मल सिंपल अस्थायी बंदोबस्त के तौर पे जाना गया, बाद में इसको स्थायी बंदोबस्त के तौर पे इसको फिक्स कर दिया कि स्थायी भू बंदोबस्त के तौर पे इसको फिक्स कर दिया गया, जहां पे एक फिक्स अमाउंट आपको हर साल पे करना था। उसके बाद में क्या हुआ कि एक जो आपका अनाज कितना पैदा कर रहे हो उसके बेसिस पे भी था पहले, तो उस वाले में उसको लॉस होता था कि अगर मान लो कभी अनाज कम हुआ पैदा तो फिर उसको कम टैक्स जाएगा। तो उन्होंने बोला ये सब छोड़ो, जितनी ज़मीन है उसके हिसाब से हमें टैक्स पे कर दो, वो बेटर है। तो इस तरीके से ये चीज़ें चलती हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर एट के बारे में, तो यहाँ पे औपनिवेशिक काल में जनसंख्या वृद्धि के प्रश्न पर परीक्षण कीजिए। अब औपनिवेशिक काल में जनसंख्या का वृद्धि किस प्रकार से हुआ, किस तरह से इसका इंपैक्ट रहा, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो वो पूरा जो औपनिवेशिक काल के अंदर में 1921 के अंदर में जो मृत्यु दर थी वो काफ़ी ऊंची थी। 1921 की हम बात करें तो उस समय मृत्यु दर बहुत ऊंची थी और जनसंख्या के अंदर में भारी गिरावट दर्ज की गई, ठीक है। पर धीरे धीरे अगर उन्नीस सौ मतलब धीरे धीरे आप बात करोगे 1921 के बाद में जो भारत की जनसंख्या थी वो तेजी से वृद्धि होना शुरू होती है। मृत्यु दर जो थी जन्म दर की अपेक्षा कम होती चली जाती है, ठीक है। और उसके बाद में जो प्रजनन क्षमता थी वो लगातार ऊंची बनी रही, जो बच्चे पैदा हो रहे थे वो भी ज़्यादा हो रहे थे। 1921 के बाद में मृत्यु दर में तेजी से कमी आती है। मृत्यु दर में जब नवजात शिशु थे उनकी मृत्यु दर में भी कमी आती है, ठीक है। और इसका एक सबसे बड़ा रीज़न क्या रहता है कि जो रहन सहन जो इम्पैक्ट था, ठीक है, अंग्रेजी शासन व्यवस्था का जो शिक्षा नीति थी वो सारा भी इम्पैक्ट कहीं ना कहीं यहाँ पे पड़ते हुए दिखता है, ठीक है। और जो उससे पहले की जो व्यवस्था थी किसी ना किसी तरह से चरमरा रही थी, उतना ज़्यादा सुचारू रूप से नहीं चल पा रही थी, पर अंग्रेजी व्यवस्था के दौरान में ये चीज़ें नोट डाउन की गई कि किस तरह से विकास कर रही है। और यहाँ पे अंग्रेजी जो इतिहासकार है वो इसको कहते भी हैं कि जैसे रेल मार्ग, सड़क सड़क मार्ग, ठीक है, जो अन्य व्यवस्थाएं थी जो अंग्रेजी सरकार के द्वारा दी जा रही थी वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट डाल रही थी जनसंख्या वृद्धि के अंदर में, औपनिवेशिक काल के अंदर में, ठीक है, जो उसका पॉजिटिव इंपैक्ट के तौर पर हम देख के चलते हैं और उसको यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं, जिसके बेसिस पर हमें नंबर मिलते हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन, जहां पे हम बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधारों के परिणाम क्या हुए। जो आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे में किए गए उसके परिणाम किस तरह के निकले, क्या परिणाम थे, उसके बारे में हम डिफाइन करते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में पूरा जो विश्व था आर्थिक संकट से एक तरह से झेल रहा था और भुगतान ना कर पाने से वो अपने आप को एक ब्लैक लिस्टेड एक तरह से मान रहे थे। उस समय जो हमारे प्रधानमंत्री थे नरसिम्हा राव की सुधार नीति लागू की गई थी, नरसिम्हा राव की एक सुधार नीति थी उसको लागू किया गया था। इसके अंदर में क्या किया गया था, जो मतलब रोजगार का सृजन हो, रोजगार को बढ़ाया जाए, इसके बारे में बात की गई। साथ साथ में जो गरीबों की प्रतिशत जो में कमी आई है, जो मतलब जो किस तरह से उनके रोजगार उसमें कमी आई उसको इसके बारे में बात की गई। आर्थिक आय और संपत्ति के में किस तरह से समानता मिले उसके बारे में बात की, क्षेत्रीय असमानता के बारे में बात की गई, ठीक है। यहाँ पे तत्कालीन वित्तीय संशोधनों के बारे में बात किया गया। बाजार के ऊपर जो जुड़ी ज़्यादातर जो यथार्थवादी विनिमय दर था उसका निर्माण किस तरह से किया जाए उसके बारे में बात किया जाए। व्यापार औद्योगिकरण का नियंत्रण किस तरह से किया जाए उसके बारे में बात किया गया, ठीक है। एम एन आर टी उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में ही जो आपके देखोगे हमारे जो प्रधानमंत्री थे, पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, उन्होंने एक एल पी जी की नीति भी लेकर आए, एल पी जी, ठीक है, जिसके लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की जिसके अंदर में बात करते हैं, जहां पर ओपन द्वार जो ओपन गेट की, जो ओपन डोर की नीति के थ्रू भारत के अंदर में औपनिवेशिक को अपनाया गया, औपनिवेशिकरण को अपनाया गया, ठीक है, ग्लोबलाइजेशन को अपनाया गया, इसके बारे में भी बात की जाती है। लिबराइजेशन जहां पर पूरी तरह से लिबरल हुए, प्राइवेटाइजेशन जहां पे लाइसेंस बांटे गए, प्राइवेट किए गए, और, और ग्लोबलाइजेशन जहां पे विदेश की कंपनियों को इनवाइट किया गया। तो उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में ये भी हमें देखने के लिए मिलता है। उससे पहले की जो स्थिति थी पूरी तरह से एकदम भारत की ऐसी स्थिति हो गई थी जहाँ पर उधार जो था, कर्जा था, वो अपना दे नहीं सकते थे, डिफॉल्टर तौर पर घोषित हो सकते थे। भारत के पास इतना संसाधन नहीं था कि वो सही से अपना पूरी शासन व्यवस्था को चला सके। पर उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जब एलपीजी की जो नीति थी वो अपनाया गया, जिसके बाद जो डॉक्टर मनमोहन सिंह थी वो एक बड़े अर्थशास्त्री के तौर पे जाने गए, ठीक है, उनके नाम लिया गया कि हाँ ये चीज़ें थी, इसका इम्पैक्ट इतने लंबे समय तक रहेगा, इस तरह से विकास ग्रो करेगा। और उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत कभी पीछे मुड़ के देखा ही नहीं इस नीति के बाद से, ठीक है। तो नीति के अंदर में क्या क्या चीज़ें थी, एलपीजी नॉर्मल इसको नाम बोला जाता है, लिबराइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, जहां पर किस तरह से लोगों के ऊपर में इसका इंपैक्ट हुआ वो हम जानते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारा वीडियो एंड होता है। आई होप सो आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आपके लिए ये वीडियो यूजफुल होने वाली है। आज आपका एग्जाम भी है आठ जून को एम एच आई जीरो फाइव का, तो जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, जो भी स्टूडेंट का एग्जाम है, तो हमारे पूरे डी The E Nub की टीम की तरफ से ऑल द बेस्ट। आपका एग्जाम अच्छे से जाए, आप अच्छे से एग्जाम करो और अच्छे नंबर लेकर आओ, ठीक है। यहाँ पे हम वीडियो एंड करेंगे। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.